ये है MK4500 Pro AntEsports की तरफ से और ये कीबोर्ड आता है काफी सारे बढ़िया फीचर्स एंड कस्टमाइजेशन के साथ। हाँ सही सुना, कस्टमाइजेशन, क्योंकि इसमें हमें मिलती है स्वैपेबल फेस प्लेट। तो फटाफट से डब्बा खोलते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ ये कीबोर्ड। तो कुछ इस टाइप का ब्लैक एंड येलो कलर का बॉक्स मिल जाएगा, जैसा यूजुअली Antesports का होता है। फिर बॉक्स को खोलते हैं तो अंदर से सबसे पहले निकल जाती है एक यूजर मैनुअल, देन एक वारंटी कार्ड, देन सफेद चद्दर में निकल जाता है हमारा कीबोर्ड। एंड कीबोर्ड की लुक्स ऑनेस्टली मुझे काफी ज्यादा पसंद आ रही है। फिलहाल कीबोर्ड को साइड पे रखते हैं। देन कीबोर्ड के नीचे वाले पार्ट को अगर हम लिफ्ट करें तो दो फेस प्लेट निकल जाती है, एक येलो एंड एक व्हाइट वाली, एंड एक ब्लैक वाली तो कीबोर्ड पे बाय डिफॉल्ट लगी आती है शुरू से। तो भाई हमारा जो कीबोर्ड है इसका फर्स्ट इंप्रेशन काफी बढ़िया सा लगता है, मतलब एक सॉलिड एंड स्टर्डी सी फील देता है ये कीबोर्ड, एंड अच्छा खासा हैवी भी लगता है, एंड अराउंड 700 ग्राम्स का वेट मिल जाता है इसका हमें। वैसे तो पूरी बिल्ड पॉलीकार्बोनेट की है, बट अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक यूज किया है। आप देख सकते हो कोई एज सच फ्लेक्स नहीं मिलता है हमें इस कीबोर्ड में। जो ऊपर की साइड है वहां पे हमें एक टाइप सी पोर्ट मिल जाता है for charging and wired mode, and पीछे की साइड आ जाए तो हमें मिल जाता है एक डोंगल का स्लॉट, एक ऑन ऑफ का बटन एंड दो एलिवेशन की क्लिप्स। एंड ये एलिवेशन क्लिप से कुछ इतना एलिवेट हो जाता है ये कीबोर्ड, जो कि अच्छा खासा लगता है अर्गोनॉमिकली यूज करने में। अर्गोनॉमिक्स की बात करें तो ये एक मैकेनिकल कीबोर्ड है एंड इसके अंदर हमें मिलते हैं ओटेम्यू के रेड स्विचेस, जिसमें ब्रांड 50 मिलियन की स्ट्रोक्स की लाइफ क्लेम करता है। एंड इसमें सिर्फ रेड स्विचेस वाला वेरिएंट आता है, कोई ब्लू स्विच वाला वेरिएंट नहीं आता है। तो मैं ब्रांड से कहूंगा कि एक ब्लू स्विच वाला वेरिएंट भी आना चाहिए इसका। बाकी स्विचेस की क्वालिटी बढ़िया मिलती है ऑब्वियसली, क्योंकि ओटेम्यू के जो है। एंड साउंड, तो उनके बताओ इसकी साउंड कैसी है। तो टाइपिंग एक्सपीरियंस काफी सही मिल जाता है इस कीबोर्ड का। एंड ये 10 कीलेस वाले लेआउट में आता है, तो हमें डेडिकेटेड एरो कीज एंड इसके ऊपर कुछ और कीज मिल जाती है, जो कि डेफिनेटली मुझे 60% वाले लेआउट से बेटर लगता है। देन इसका की ट्रैवल भी अच्छा खासा मिल जाता है एंड इसमें हमें ऑल की एंटी गोस्टिंग का सपोर्ट मिल जाता है। देन इसका सबसे हाईलाइटिंग पार्ट, ये स्वैपेबल वाली फेस प्लेट। एंड इसकी मैकेनिक्स काफी सिंपल है। हर प्लेट के पीछे हमें ये चार मैग्नेट्स मिल जाते हैं एंड जब आप इसे कीबोर्ड पे रखोगे तो ऐसे खट से बैठ जाएंगे कीबोर्ड पे। एंड तीनों फेस प्लेट्स में कुछ ऐसी टाइप की लुक्स मिलती है। ये आपकी ब्लैक वाली हो गई, देन ये आपकी व्हाइट वाली हो गई, देन ये आपकी येलो वाली। तो एक बढ़िया फन टाइप की कस्टमाइजेशन दे रखी है इन्होंने। आप फेस प्लेट चेंज कर सकते हो अपनी, हफ्ते में एक बार आपने चेंज कर ली, महीने में एक बार चेंज कर ली, तो ये थोड़ा फन है। एंड इस स्वैपेबल फेस प्लेट से एक बेनिफिट मिलता है कि आप इस कीबोर्ड को इजीली क्लीन कर सकते हो। आप बस फेस प्लेट को निकाल दो एंड आराम से आप क्लीन कर सकते हो। देन कनेक्टिविटी की बात करें तो इस कीबोर्ड में हमें ट्राई मोड कनेक्टिविटी मिल जाती है। एक ब्लूटूथ हो गया, एक 2.4 गीगाहर्ट्ज की डोंगल हो गई एंड एक वायर हो गया। तो जो ब्लूटूथ मोड है आप उसमें तीन डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हो एक बार में and on the go switch कर सकते हो ये F N plus B T one, B T two and B T three दबा के।
Then F N plus V दबाने से ये डोंगल वाले मोड पे आ जाता है। Then F N plus B दबाने से ये वायर्ड मोड पे चलता है। एंड किसी भी मोड पे कोई लेटेंसी नहीं मिलती, बढ़िया काम कर जाता है ये कीबोर्ड। और यही बैटरी की बात करें तो इसमें तगड़ा बैटरी बैकअप मिल जाता है। मतलब अगर आप इसे रोज दबा के भी यूज करोगे ना तो भी आपको इसे वीक में एक बार चार्ज करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें मिल जाती है थाउजेंड एम एच की बैटरी। एंड ब्रांड भी इसमें टू हंड्रेड आवर्स की बैटरी लाइफ क्लेम करता है। प्लस मेरा तो ये ट्वेंटी फोर आवर्स ऑन रहता है, क्योंकि अगर आप इसे थोड़ी देर इनएक्टिव रखोगे तो ये खुद ही ऑफ हो जाएगा। तो मैं इसको हमेशा ही ऑन रखता हूँ, कोई दिक्कत नहीं आती है। और भाई Gaming Keyboard है तो इसमें लाइट्स के नशे तो ऑब्वियसली मिलते हैं। एंड ज्यादातर कीज व्हाइट है तो लाइट काफी ज्यादा अच्छी दिखती है। तो इसमें कोई RGB लाइटिंग नहीं मिलती है, इसमें हमें स्पेक्ट्रम एलईडी मिलती है, तो आपकी एक रो में एक कलर की लाइट जलेगी। एंड इसमें हमें 24 लाइट के इफेक्ट्स मिल जाते हैं, जो कि आप एफ एन प्लस इंसर्ट वाली की दबा के स्विच कर सकते हो ऑन द गो. एंड कुछ इस टाइप के इफेक्ट्स मिलते हैं, आप एक बार देख सकते हो। देन आप एफ एन के साथ अप एंड डाउन वाली एरो की दबाओगे तो आप इसकी ब्राइटनेस कम ज्यादा कर सकते हो। एंड आप एफ एन के साथ लेफ्ट और राइट वाली एरो की दबाओगे तो आप इफेक्ट्स की स्पीड चेंज कर सकते हो। देन एक्सपीरियंस की बात करें तो ये काफी बढ़िया सा एक्सपीरियंस निकाल के दे देता है ये कीबोर्ड हमें, फिर चाहे वो गेमिंग हो या फिर कोई भी दूसरे टास्क हो, जैसे मेरे थ्री डी वाले टास्क हो गए, फिर वीडियो एडिटिंग हो गई या फोटोशॉप हो गया, तो उन सब में एक बढ़िया एक्सपीरियंस निकाल के दे देता है ये कीबोर्ड। यूज करने में मजा आता है, इसका टाइपिंग एक्सपीरियंस भी काफी अच्छा है। एंड इसकी कीज की जो साउंड है वो भी कुछ ज्यादा लाउड नहीं है, तो इरिटेटिंग भी नहीं लगता है। बाकी AnteSports के जितने भी कीबोर्ड मैंने आज तक यूज करे हैं सबके टाइपिंग एक्सपीरियंस अच्छे ही रहते हैं, मतलब कीबोर्ड की क्वालिटी काफी अच्छी रहती है। तो ये कीबोर्ड मेरी तरफ से तो फुल्ली रिकमेंडेड है आपको। तो बस यही था MK4500 Pro का पूरा रिव्यू। मैंने जिस दिन ये कीबोर्ड Amazon से लिया था ये मुझे पड़ा था वन ट्रिपल नाइन का। तो इसकी प्राइस गिरती बढ़ती रहती है, तो आप देख के लेना, आप इसको कम से कम प्राइस पे उठाओ। एंड अगर मैं इसे टू थाउजेंड रुपीज के हिसाब से जज करूँ तो ये एक बहुत ही सही कीबोर्ड है, मतलब इसमें काफी सारे फीचर्स आते हैं टू थाउजेंड रुपीज के हिसाब से। जैसे आपकी ट्राई मोड कनेक्टिविटी हो गई, फिर ये इसकी फेस प्लेट वाली चीज हो गई जो कि यूजुअली कीबोर्ड में नहीं आती है। प्लस ये वायरलेस भी है, तो आपकी डेस्क काफी क्लीन सी रहती है, जो कि मुझे पर्सनली काफी अच्छा लगता है, क्योंकि डेस्क पे वायर्स फैली रहे वो आई डोंट थिंक किसी को अच्छा लगता होगा। तो इतने सारे फीचर्स ये टू थाउजेंड रुपीज में दे रहा है, तो ये एक अच्छी बात है। तो मेरी तरफ से अंडर टू थाउजेंड में ये कीबोर्ड काफी अच्छा कीबोर्ड है एंड फुली रिकमेंडेड है, आप इसे कंसिडर कर सकते हो। बाकी आप कमेंट करके बताओ कोई इससे अच्छा कीबोर्ड हो अगर इसी प्राइस रेंज में, तो मैं उसे भी रिव्यू करने की कोशिश करूंगा। एंड वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो एंड दोस्तों के साथ शेयर भी कर दो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दो फटाफट। एंड मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय।